दोस्तों, आप सभी बिहार सिविल कोर्ट भर्ती के लिए फॉर्म भर दिए हैं और अब इंतज़ार कर रहे हैं exam date की, परीक्षा कब होगी। आप देखिएगा दोस्तों, तो इस बार सिविल कोर्ट भर्ती के लिए रिकॉर्ड तोड़ आवेदन हुआ है। इतना किसी भी पोस्ट के लिए कभी भी फॉर्म फिलअप नहीं होता था। इस बार कुल मिलाकर 18 लाख छात्र फॉर्म फिलअप किए हैं और सभी 18 लाख छात्रों के लिए बहुत ही ज़रूरी यह वीडियो है। आप सभी exam date का वेट कर रहे हैं कि परीक्षा कब होगी। अब देखिए, आपके पास बहुत ही सीमित समय बचा हुआ। आप सोचिएगा कि पाँच छः महीने का समय है, फॉर्म भर दिए हैं और पाँच छः महीने आराम से तैयारी करते हैं और सिलेक्शन लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो चलिए देखिए फटाफट परीक्षा कब ली जाएगी और साथ ही दोस्तों आप लोगों को एग्जाम से संबंधित एक नोटिस भी दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा, इस बार जो है सिविल कोर्ट के लिए तो यहाँ पर कमेटी बिठाया गया और कमेटी के माध्यम से फॉर्म निकाला गया है। टोटल सीटों की संख्या आप सभी को पता ही होगा कि छिहत्तर सौ बानवे पदों पर यह भर्ती दिया गया है, जिसमें clerk का सबसे अधिक पोस्ट और पोस्ट अधिक रहने के कारण से फॉर्म भी अच्छा खासा फिलअप हुआ है। आप अगर ये सोच रहे होंगे कि दो चार लाख फॉर्म फिलअप हुआ है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फॉर्म का फी अधिक था, उसके बावजूद भी बहुत ही अधिक आवेदन हुआ है। तो जाइए आप सभी पिछला वीडियो देख लीजिए कि इस पोस्ट के लिए कितना क्या फॉर्म फिलअप हुआ है, प्रूफ के साथ आप लोगों को सब कुछ दिखलाए हैं। कुल मिलाकर दोस्तों इसमें जो टोटल फॉर्म फिलअप हुआ अट्ठारह लाख छात्र फॉर्म फिलअप किए हैं, जिसमें सबसे अधिक ग्रुप डी प्यून वाला जो पोस्ट है उसके लिए फॉर्म फिलअप हुआ है। इसके बाद clerk पोस्ट के लिए और स्टेनोग्राफर के लिए कम ही फॉर्म फिलअप होता है क्योंकि इसमें शॉर्ट हैंड मांगा जाता है। कोर्ट रीडर में भी लगभग दो लाख कैंडिडेट फॉर्म फिलअप किए हैं। तो अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आपको मिशन मोड में तैयारी में लग जाना है, आपके पास बहुत सीमित समय बचा हुआ है। तो यहाँ पर आप देखिएगा, यह जो है ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट के अनुसार यहाँ पर clerk का पोस्ट तैंतीस सौ पच्चीस, स्टेनोग्राफर का पंद्रह सौ बासठ, कोर्ट रीडर डिपोजिशन राइटर का ग्यारह सौ बत्तीस, प्यून ऑर्डरली का सोलह सौ तिहत्तर और विज्ञापन संख्या zero one zero two zero three zero four दो हज़ार बाईस के अंतर्गत ये भर्ती दिया गया था। तो आप सभी अब exam date का वेट कर रहे हैं कि कब परीक्षा ली जाएगी। अगर पता चल जाएगा तो उस अनुसार दूसरे एग्जाम का भी तैयारी करना है, तो अपना सारा कुछ शेड्यूल सेट करके तैयारी इस एग्जाम में भी लग जाएंगे। तो दोस्तों इसका जो विज्ञापन पब्लिश किया गया था 16 सितंबर को, फॉर्म भराना शुरू हुआ था 20 सितंबर से और 20 अक्टूबर 2022 इसका लास्ट डेट था। तो इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको ये समझना पड़ेगा कि हर एग्जाम के एक अपना ट्रेंड होता है कि कब हम परीक्षा लेंगे, कितने दिन पहले ये सूचना दी जाती है, एडमिट कार्ड कितने दिन पहले जारी किया जाता है, रिजल्ट कितने दिनों में दिया जाता है, फिर आगे की प्रक्रिया कैसे क्या होता है। अगर आप ये समझिएगा तो फिर आपको सारा कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा कि परीक्षा कब होगी, कितने दिन का आपको समय मिल रहा है। तो यहाँ पर इस नोटिस को आप देखिए, फिर आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा, ये हिंदी में नोटिस है, संयोजक समन्वय समिति पटना कार्यालय और बिहार व्यवहार न्यायालय यानी सिविल कोर्ट सह जिला एवं सत्र न्यायाधीश पटना सूचना। तो बिहार के अधीनस्थ न्यायालयों के लिए वर्ग तीन के, वर्ग तीन यानी clerk का ही पोस्ट को कहा जाता है, ग्रुप सी हेतु ऑनलाइन आवेदन और यहाँ पर ग्रेड पे चौबीस सौ, तो चौबीस सौ ग्रेड पे के अंतर्गत clerk का पोस्ट है और इसमें लगभग सैलरी आपको चालीस हज़ार मिलने वाला है।
तो अच्छा खासा सैलरी ऑफिस वाला जॉब है, इसलिए आपको मिशन मोड में तैयारी करना है और ऐसी भर्ती को हाथ से जाने मत दीजिए। पिछली बार 2016 में भर्ती आई थी, ठीक छः साल बाद इस बार 2022 में भर्ती दी गई। अब 2027-28 में ही आपको अगला भर्ती देखने को मिलेगा। तो पिछली बार दोस्तों तीन भर्ती आई थी, ग्रुप डी का पिछली बार एग्जाम के आधार पर सिलेक्शन नहीं था, इसलिए नहीं निकाला गया था, डायरेक्ट था भर्ती। clerk का सोलह सौ इक्यासी था, विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार सोलह के अंतर्गत स्टेनोग्राफर के एक हज़ार संतावन, विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार सोलह और नौ सौ सत्तीस था डिपोजिशन राइटर का, तो विज्ञापन संख्या जीरो थ्री दो हज़ार सोलह। और इसका जो फॉर्म भराना शुरू हुआ था यहाँ पर आप देखिएगा नौ फरवरी से लेकर के एक मार्च 2016, यानी मार्च में फॉर्म भराना कंप्लीट हुआ। और यहाँ से आपको ये समझ में आ जाएगा कितने दिन का समय मिला था। और साथ ही दोस्तों आप सभी टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर क्या हो रहा है कि जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो जो फिक्स है कि एग्जाम में जहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है, ये सब टॉपिक यहाँ पर आप लोगों को मिल रहा है और ये सब बिल्कुल फ्री में है। तो जाइए फटाफट जुड़ जाइए और इम्पोर्टेंट टॉपिक जो भी मिलता है उसको आप कंप्लीट करते चलिए। प्रत्येक दिन आपको दो से तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक मिनिमम प्रोवाइड करवाएंगे और जितने भी साइंस जीके से संबंधित है और मैथ रीजनिंग में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो भी फॉर्मूला ये सभी प्रोवाइड करवाएंगे। तो फटाफट Success Planet टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर लिखकर Success Planet सर्च कीजिएगा और यहाँ पर ये इस तरह से आ जाएगा। फिर नीचे में ज्वाइन का बटन आएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा और जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिल रहा है इसको आप एक एक करके याद करते चलिए, तैयारी करते चलिए। सिविल कोर्ट के अलावा सचिवालय सहायक, दरोगा, बिहार पुलिस सभी एग्जाम में आपको ये काम आने वाला है। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों मार्च 2016 में फॉर्म भराना कंप्लीट हुआ था। अब यहाँ से exam date से संबंधित नोटिस देखिए, यहाँ पर देखिएगा office of the convener district session जज पटना और यहाँ पर एग्जामिनेशन नोटिस विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार सोलह। आपके मन में ये भी डाउट होगा कि पहले ग्रुप डी का एग्जाम होगा या clerk का। कुछ छात्रों का ये भी डाउट है कि क्या दोनों एग्जाम एक ही दिन तो नहीं हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। कम से कम आपको 10 दिन का गैप जरूर देखने को मिलेगा। एक दिन तो बिल्कुल नहीं होगा, लगातार हो सकता है, लेकिन मिनिमम आपको एक सप्ताह 10 दिन 15 दिनों का गैप दोनों एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिएगा clerk वाला पोस्ट का जो स्क्रीनिंग टेस्ट, पिछली बार नोटिफिकेशन में स्क्रीनिंग टेस्ट का जिक्र था, पहली बार निकाला गया था एग्जाम के आधार पर। तो ये था कि अगर कैंडिडेट की संख्या अधिक होगी तो पहले हम स्क्रीनिंग टेस्ट लेंगे, यानी पीटी परीक्षा लेंगे। इस बार तो स्पष्ट लिख ही दिया गया है कि पीटी परीक्षा होगी, इसके बाद फाइनल रिटन टेस्ट होगा। तो इस डॉट को लेकर क्लियर रहिए, पहले पीटी होगा, इसके बाद मेंस एग्जाम यानी फाइनल रिटन टेस्ट होगा। ग्रुप डी में भी स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, स्क्रीनिंग टेस्ट यानी पीटी एग्जाम। 9 लाख छात्र फॉर्म फिलअप कर दिए हैं, इसलिए फाइनल मेरिट वाला जो एग्जाम है ये होगा सब्जेक्टिव टाइप का, तो 9 लाख का कॉपी चेक करना ये सब संभव ही नहीं है, इसलिए सबसे पहले ओ एम आर सीट पर एग्जाम लिया जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा 17 जुलाई 2016 को पिछली बार clerk वाले पोस्ट का एग्जाम यहाँ पर दिया गया था शेड्यूल, और हम आप लोगों को 17 जुलाई 2016 का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर भी प्रोवाइड करवाए हैं यूट्यूब पर, तो आप सभी देखे ही भी होंगे। इसलिए दोस्तों ऐसी जानकारी आपको कहीं और नहीं मिलता है, तो आप सभी फटाफट चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। हम आप लोगों को हमेशा 100% सही जानकारी देते हैं। तो 17 जुलाई को एग्जाम लिया गया था और यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों ये सूचना एक महीने से कम समय में दिया गया था, यानी 20 दिन पहले ये सूचना दिया गया था। 23 जून 2016 को सूचना दिया गया कि हम 17 तारीख को एग्जाम लेंगे। आप सोच सकते हैं कि 25 ही दिन पहले ये जानकारी दिया गया। तो आप ये अगर सोच रहे होंगे कि हमें बहुत पहले यानी तीन चार महीने पहले सिविल कोर्ट बता देगा कि इतने तारीख को हम एग्जाम लेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। ये कोई आयोग नहीं है, बीपीएससी, बिहार एसएससी, ये सब आयोग नहीं है कि कैलेंडर जारी करके बताएगा आपको कि हम दो तीन महीना पहले एग्जाम लेंगे। इसमें आपको एग्जाम से लगभग एक डेढ़ महीने पहले डायरेक्ट नोटिस आएगा कि इतने तारीख को परीक्षा होगी और इतने तारीख से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी आपको बहुत ज़्यादा नोटिस ये सब बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। इस बार भी आप भर्ती का देखिएगा तो सीधा यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया और नोटिफिकेशन जारी करने के बाद सीधा यहाँ पर फॉर्म भरने का जो भी डेट था खत्म हो गया। अब एक डेढ़ महीने बाद सीधे exam date से संबंधित नोटिस आएगा और फिर इसके बाद एडमिट कार्ड दिया जाएगा। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया कि आपको बहुत पहले ये जानकारी नहीं मिलने वाला है। पिछली बार मात्र 25 दिन पहले exam date से संबंधित नोटिस ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया था। तो इस बार आपको ये नहीं है कि बीस पच्चीस दिन, अब पहले जैसा नहीं रहा है, सब कुछ अब डिजिटली हो गया है। तो पहले सूचना कम से कम आपको ज़रूर दी जाएगी, तो लगभग एक डेढ़ महीने पहले आपको सूचना मिल जाएगी। और यहाँ पर एक जुलाई से एडमिट कार्ड का यानी लगभग सत्रह दिन पहले ये दिया गया था कि छब्बीस जून को देखिएगा नोटिस आया था कि एग्जाम लेंगे और सत्रह जुलाई को और एक जुलाई से एडमिट कार्ड सिविल कोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करने का ऑप्शन दिया गया था। अब बात करते हैं परीक्षा कब होगी। तो सबसे पहले जो परीक्षा ही होगी दोस्तों clerk पोस्ट के। clerk पोस्ट में लगभग सात लाख कैंडिडेट फॉर्म फिलअप किए हैं, इसलिए आप सभी को हूबहू जो पैटर्न है उस पैटर्न के अनुसार तैयारी करना है, क्योंकि हर एग्जाम का अपना एक पैटर्न होता है और हम आप लोगों को जो सिविल कोर्ट का पैटर्न है उसी पैटर्न पर हूबहू तैयारी करवाएंगे। तो संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं जाइए फटाफट एप्लीकेशन से जुड़ जाइए, बहुत ही कम फी पर कोर्स उपलब्ध है और संपूर्ण सिलेबस के अनुसार तैयारी करवाएंगे। जुड़ करके आप सभी तैयारी में लग जाइए। तो clerk पोस्ट में लगभग सात लाख कैंडिडेट और इसकी परीक्षा दोस्तों दिसंबर लास्ट में ली जाएगी। आपको ये नहीं है कि तीन चार पाँच महीने का समय दिया जाएगा, पहले के अनुसार ये नहीं है। पिछली बार मार्च में कंप्लीट हुआ था, जुलाई में लगभग चार महीने का समय दिया गया था, इस बार लगभग आपको तीन महीने का समय मिलेगा। दिसंबर 2022 में परीक्षा ली जाएगी। अगर दिसंबर में नहीं होता है तो बहुत लेट होगा, तो जनवरी 2023 जाएगा, इससे अधिक लेट बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आपके पास बहुत सीमित समय बचा हुआ है, इसलिए आप सभी मिशन मोड में तैयारी में लग जाइए। अगर आप ये ढिलाई कीजिएगा कि एग्जाम से दो महीने पहले सूचना आएगी फिर हम तैयारी में लगेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। पच्चीस दिन पहले आपको इसी तरह से पिछली बार की तरह दे दिया जाएगा नोटिस, तो फिर आप बीस दिन में क्या तैयारी कर पाइएगा। बस जो भी पढ़े हैं रिवीजन कीजिएगा, मिशन मोड में तैयारी नहीं कर पाइएगा। और इसका पैटर्न भी अलग है, इसमें आपको हिंदी पढ़ना है, हिंदी को अगर आप इग्नोर कीजिएगा फिर आपका रिजल्ट ही नहीं हो पाएगा, बहुत अधिक रिजल्ट भी नहीं दिया जाएगा। टोटल सात लाख में से तैंतीस सौ सीट है, तो इसका दस गुना यानी लगभग पैंतीस हज़ार कैंडिडेट को पीटी परीक्षा में रिजल्ट दिया जाएगा। और मान लीजिए अगर आपका पीटी परीक्षा में रिजल्ट भी हो जाता है तो बहुत रिजल्ट में डिले नहीं किया जाता है। अगर दिसंबर लास्ट में परीक्षा ली जाएगी, दो महीने रिजल्ट इसका, यानी फरवरी लास्ट नहीं तो मार्च में रिजल्ट दिया जाएगा और एक ही महीने में फाइनल मेरिट वाला एग्जाम लिया जाता है, क्योंकि उसमें सीमित ही कैंडिडेट रहेंगे लगभग पैंतीस हज़ार और तुरंत इसका पटना में ही सेंटर बना करके एक डेढ़ महीने में एग्जाम ले लिया जाता है और इसके बाद तुरंत कॉपी सब कुछ चेक करके दो महीने में इसका रिजल्ट दे दिया जाता है। यानी सितंबर में भर्ती आई थी और सितंबर 2023 अगले एक साल में ये भर्ती कंप्लीट हो जाएगी। और जब भी कोर्ट से संबंधित कोई भी भर्ती आती है, चाहे पटना हाई कोर्ट का हो या सिविल कोर्ट का हो, तो एक से डेढ़ साल में भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो जाता है। तो इस बार की भर्ती एक साल में कंप्लीट होने जा रहा है। और इसके बाद बात करते हैं ग्रुप डी की। तो ग्रुप डी में दोस्तों लगभग 9 लाख कैंडिडेट फॉर्म फिलअप किया और ग्रुप डी में देखिएगा सीट तो मात्र 1600 सीट है, ये नहीं है कि बहुत अधिक सीट है। तो ग्रुप डी वाले पोस्ट में भी स्क्रीनिंग टेस्ट सबसे पहले पीटी एग्जाम होगा और आप सभी एप्लीकेशन से जुड़ करके ग्रुप डी का स्पेशल कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप डी का स्पेशल नया कोर्स लॉन्च कर रहे हैं और ये clerk वाले पोस्ट, clerk वाले जो पोस्ट है उस कोर्स से इसका फी कम रहेगा। तो आप सभी ग्रुप डी के लिए अगर फॉर्म भरे हैं ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप दोनों पोस्ट के लिए फॉर्म भरे हैं तो clerk का ज्वाइन कर लीजिए, उसी से आपका ग्रुप डी का भी तैयारी हो जाएगा। इसमें लगभग दोस्तों सोलह हज़ार सीट है तो लगभग सत्रह से अट्ठारह हज़ार कैंडिडेट का रिजल्ट दिया जाएगा। बहुत अधिक इसमें रिजल्ट नहीं दिया जाएगा। और इसकी परीक्षा तो clerk के बाद ली जाएगी। clerk के लगभग 10 से 15 दिनों बाद इसकी परीक्षा ली जाएगी। एक डेट में बिल्कुल भी एग्जाम नहीं होगा, तो इसको लेकर आप सभी निश्चिंत रहिए। लगभग तीन पाली में इसकी परीक्षा ली जाएगी और clerk वाले पोस्ट की दो पाली में परीक्षा ली जाएगी। एक ही डेट में लिया जा सकता है, फर्स्ट सेकंड शिफ्ट करके, नहीं तो एक दिन और फिर अगले दिन परीक्षा इस तरह से ली जाएगी। तो यहाँ से आपको सारा कुछ क्लियर हो गया। और इसके बाद स्टेनोग्राफर का अलग डेट में होगा, कोर्ट रीडर डिपोजिशन राइटर का अलग अलग डेट में होगा, एक डेट में किसी भी परीक्षा नहीं होगी। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों ये सिविल कोर्ट का है, तो सिविल कोर्ट clerk वाले पोस्ट का है। तो यहाँ पर सबसे पहले स्पष्ट लिख दिया गया कि प्रीलिमिनरी एग्जाम प्रारंभिक परीक्षा होगी, इसके बाद रिटेन टेस्ट होगा। और प्रारंभिक परीक्षा का भी सिलेबस यही है, इंग्लिश से पूछा जाएगा क्वेश्चन, हिंदी से पूछा जाएगा, जीके है, मैथ है, रीजनिंग है, कंप्यूटर है। कंप्यूटर से पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो कंप्यूटर, हिंदी, इन सभी सब्जेक्ट को आप इग्नोर बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अगर आप इग्नोर कीजिएगा फिर आपका रिजल्ट ही नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों आप सभी अगर संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं जाइए फटाफट एप्लीकेशन से जुड़िए। इसमें आप clerk पोस्ट का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, ग्रुप डी का भी, साथ ही प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी मिल जाएगा। यानी जो पैटर्न है उसी पैटर्न पर आप लोगों को तैयारी करवाएंगे, सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करवाएंगे, जिससे आपका एक सीट आसानी से पक्का हो जाए। और अगर आप दोस्तों यहाँ पर देखिएगा तो टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसका यहाँ पर पीडीएफ सब कुछ सेंड कर देते हैं। आप यहाँ से भी जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इन सभी का पीडीएफ मिलेगा और आपको एक एक करके तैयारी करते चलना है। और अगर आप इग्नोर कीजिएगा तो फिर रिजल्ट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको सब कुछ क्लियर समझ में आया गया। इस नोटिस को भी आप देख ही लिए, परीक्षा कब ली जाएगी ये सब आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। परीक्षा दोस्तों ऑफलाइन ओएमआर सीट पर ही ली जाएगी, clerk पोस्ट का और ग्रुप डी पोस्ट का। कैंडिडेट अधिक है इसलिए ऑनलाइन परीक्षा नहीं ली जाएगी, ओएमआर सीट पर होगा। ये भी डाउट है कि क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश क्या दोनों में दिया रहेगा कि सिर्फ इंग्लिश में, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। बिहार का देखिएगा राजकीय भाषा हिंदी है तो इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में क्वेश्चन पेपर का लैंग्वेज रहेगा, यानी बायलिंगुअल रहेगा। लैंग्वेज को लेकर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है।
और यहाँ पर देखिएगा जो भी सिलेबस है, सिलेबस के अनुसार आपको तैयारी करना है। दस गुना इसमें रिजल्ट दिया जाएगा। सबसे पहले पीटी परीक्षा होगी और हम आप लोगों को यूट्यूब पर भी ढेर सारा कंटेंट वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है टेलीग्राम पर मिल ही रहा है। और आप सभी अगर एप्लीकेशन से जुड़ना चाहते हैं तो जाइए फटाफट जुड़ जाइए। अगर आप सभी दोस्तों चैनल पर नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी जानकारी आपको कहीं और नहीं मिलता है, तो देर किस बात की, फटाफट चैनल सब्सक्राइब कीजिए और जुड़ जाइए।